दिल्ली में वैसे तो ऐसी कई जगह है जिसे लोग भूतियां कहकर बुलाते हैं, इसमें लोग अग्रसेन की बावडी का नाम सबसे पहले लेते हैं। लेकिन आज हम आपको किसी ऐसी जगह के बारे में बताने वाले हैं, जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। हो सकता है कि आप वहां कभी न कभी गए हो, लेकिन उसके पीछे की कहानी आपको ना पता हो। आज की इस वीडियो में हम आपको उस भूतिया जगह के बारे में बताएंगे, जहां पर डर का एहसास होने लगता है। फिरोजशाह कोटला किला दिल्ली की सबसे पुरानी सन रचनाओं में से एक, फिरोजशाह कोटला किला 1356 में सुल्तान फिरोजशाह तुगलक द्वारा बनाया गया था। एतिहासिक स्रोतों के अनुसार इस किले का निर्मान तब किया गया था जब शासक ने पानी की कमी के कारण अपनी राजधानी को तुगलकाबाद से फिरोजाबाद स्थानांतरित करने का निर्णय लिया था इस उद्देश्य की पूर्ती के लिए किला पवित्र यमुना नदी के तट पर बनाया गया था किले के परिसर में कुछ शानदार बगीचे, मस्जिद, महल आदी हैं किले के प्रवेश द्वार पर शासक के नामवाला एक विशाल लोहे का द्वार है और किले की दीवारों की सीमा पंदरा मीटर तक उंची है फिरोजशाह तुगलक को शिकार, सिंचाई और वास्तुकला में काफी रुची थी उन्होंने कई शिकारगाह जैसे मालचा महल, भूली भटियारी का महल और पीरगायब बनवाए कई शहरों की बुनियाद डाली, कुतुब मीनार, सूरजकुंड की मरम्मत करवाई, हौजखास के तालाब की भी मरम्मत फिरोजशाह ने करवाई थी वहीं उनका मकबरा भी है, फिरोजशाह के शासन में दिल्ली में कई मस्जिदें भी बनाई गई, हलांकि किले की कई सनरचनाएं खंडहर हो चुकी हैं, बावडी अभी भी अच्छी स्तिति में है किले की दिल्चस्प विशेष्टाओं में से एक यह है कि इसमें एक अशोक स्तंब है, जिसे फिरोजशाह द्वारा अनबाला से दिल्ली लाया गया था इस अशोक स्तंब के कारण इस किले की भव्यता बढ़ जाती है, इस तीन मंजिला इमारत का निर्माण फिरोजशाहत तुगलक ने अशोक स्तंब को स्थापित करने के लिए बनवाया था मूल रूप से इस स्तंब की स्थापना महान समराट मौर्य अशोक ने करवाई थी यह 13 मीटर उंचा है और इसमें अशोक के सिध्धानतों के शिला लेख है वर्तमान समय में भी इस किले के अंदर सीक्रेट कोड में अवशेश मिले हैं जिसमें किले के गुप्त राज को लिखा गया है लेकिन इन्हें कोई समझ नहीं पाया है इसमें किले की कोई मुख्य जानकारी को लिखा गया है जिस समय इस किले का निर्मान किया गया था उस समय यह भव्य रूप में दिखता था आज इस खुबसूरत किले के बहुत सारे हिस्सों को प्रकृती ने अपनी गोद में समा लिया बाकी के हिस्सों को हमारे जैसे लोगों ने खंडहर में बदल दिया उन्हीं खंडहर हिस्सों में किले में जाने से डर लगता है किले में घंगोर अंधेरा रहता है और किले के कई हिस्से अजीब से डर का एहसास कराते हैं खुफिया रास्ते थे उनको हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है लोहे की मोटी मोटी सलाखों से किले के रास्तों वद तहखानों को बंद कर दिया गया प्राचीन काल के बहुत सारे तहखाने अकलपनिय राज को समेटे हुए जो आज भी किले में हमेशा के लिए बंद है उनी प्राचीन काल के इतिहास को देखने के लिए हमें आज भी इंतजार है